अब बात राजस्थान की करते हैं, जहां 7 सीटों पर उपचुनाव है। ऐसे में नेता वोटरों को रिझाने के लिए अलग अलग अंदाज में वोट मांग रहे हैं। ऐसा ही एक अनोखा अंदाज इन दिनों सुर्खियों में है राजस्थान सरकार में मंत्री किरोड़ी लाल मीणा का, जो हाथ में लोटा लेकर लोगों से वोट की भिक्षा मांग रहे हैं।
गले में बैनर, हाथ में पीतल का लोटा और लोगों से वोट की भिक्षा देने की अपील। राजस्थान के मंत्री किरोड़ी लाल मीणा ने वोट मांगने का ये अनोखा तरीका अपनाया है। दरअसल दौसा में उपचुनाव है। यहां से बीजेपी ने किरोड़ी लाल मीणा के भाई जगमोहन को उम्मीदवार बनाया है और अपने भाई को जिताने की जिम्मेदारी खुद किरोड़ी लाल मीणा ने ले रखी है, इसलिए उन्होंने प्रचार के लिए ये अनोखा तरीका अपनाया है। किरोड़ी लाल मीणा लोगों के बीच पहुंचते हैं, पीतल का लोटा आगे कर कहते हैं, वोट दे ही। किरोड़ी लाल मीणा के हाथ में जो लोटा है उसमें कमल के फूल वाला उपचुनाव का स्टिकर चिपका है। किरोड़ी लाल मीणा के इस चुनाव प्रचार पर राजस्थान कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने तंज कसा है। उन्होंने कहा कि वो दौसा की जनता को धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने मीणा को इस हाल में ला दिया है कि अब उन्हें वोटों की भीख मांगनी पड़ रही है। जनता अब उन्हें वोट नहीं देगी।